नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। कुछ किसानों के लिए यह दुख भरी खबर भी हो सकती है। वह किस प्रकार से और किन किसानों को, वह भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि 31 मई 2022 तक किसानों को दोस्तों चार चार हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। लेकिन सवाल खड़ा होता है कि यह लाभ किन किसानों को दिया जाएगा। साथ ही 31 मई 2022 तक किसानों को कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज भी जमा करने होंगे और कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे, जिसके बारे में हम आपको बताएंगे। यानी दोस्तों, एक वीडियो में हम आपको कई प्रकार की जानकारी देने वाले हैं जो कि किसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। कौन-कौन से दस्तावेज जमा करने हैं, किन-किन किसानों को दस्तावेज जमा करने हैं, वह संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हम छोटा सा आग्रह करते हैं, निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप सबसे पहले जानकारी को प्राप्त कर सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से रजिस्टर्ड किसानों के लिए सरकार की तरफ से बड़ी खुशखबरी जारी कर दी गई है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 11वीं किस्त बहुत ही जल्दी किसानों के बैंक खाते में आने वाली है, लेकिन 11वीं किस्त आने से पहले कई बड़ी बाधाएं बनी हुई हैं, जिसके बारे में हम आपको बताएंगे। काफ़ी किसान दोस्तों इंतज़ार कर रहे हैं 11वीं किस्त का और काफ़ी किसान दोस्तों अपनी 9वीं 10वीं किस्त को प्राप्त ही नहीं कर पाए हैं। क्यों नहीं कर पाए हैं दोस्तों प्राप्त, वह भी हम आपको बताएंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं, जो सबसे बड़ी यहाँ पर बाधा है वह है, है केवाईसी। यानी कि दोस्तों सरकार द्वारा यानी कि जो किसान किसान सम्मान निधि योजना से रजिस्टर्ड हैं उन सभी किसानों को अलर्ट किया गया है कि जितनी जल्दी हो सके वह केवाईसी को कंप्लीट करा लीजिएगा, क्योंकि यह किस्त उन्हीं किसानों को मिलने वाली है जिनकी केवाईसी कंप्लीट हो पाएगी।
क्योंकि काफ़ी अपात्र किसान हैं जो किस्तें प्राप्त कर रहे हैं, धोखाधड़ी करके लाभ प्राप्त कर रहे हैं। अगर आप भी उनमें से किसान हैं तो आपके लिए भी यहाँ पर एक बड़ी खबर है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा दुख भरी है। वहीं दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो केवाईसी को करवा चुके किसान हैं उनको 31 मई 2022 तक ग्यारहवीं किस्त मिलेगी। कुछ किसान यहाँ पर ऐसे भी होंगे जिनको डबल लाभ सरकार की तरफ से दिया जाएगा। वह डबल लाभ कौन-कौन किसान ले सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको चलिए जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ किसान यहाँ पर ऐसे होंगे जिनको चार हज़ार रुपये एक साथ मिलने वाले हैं, यानी कि डबल लाभ एक साथ प्राप्त हो सकता है। वह आपको हम बता देते हैं कि सबसे पहले उन किसानों को दोस्तों कुछ बातों का ध्यान रखना होगा और कुछ ज़रूरी जो दस्तावेज हैं, जो कार्य हैं, वह करने होंगे। चाहे किसानों की एक किस्त रुकी हो, दो किस्त रुकी हो या फिर तीन किस्त रुकी हो, वह अपनी सभी किस्तों को ग्यारहवीं किस्त के साथ ही प्राप्त कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यह ऐसा कैसे हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा हो सकता है अगर आप हमारी बताई हुई बातों पर अमल करते हैं या फिर जो गलती आपने की है उनको आप सुधार लेते हैं। चलिए जान लेते हैं उन कमियों को और उन महत्वपूर्ण जानकारियों को। दोस्तों कैसे प्राप्त कर सकते हैं रुकी किस्त, इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, जिन किसानों ने फार्म भरते वक्त इन्फॉर्मेशन गलत दी हुई है, अगर वह किसान उन गलतियों को सुधार लेते हैं तो उनको एक साथ डबल लाभ बैंक खाते में प्राप्त हो सकता है। चलिए हम आपको एक एक गलती करके यहाँ पर बताते हैं, जिन गलतियों को आप सुधार भी सकते हैं और अपने बैंक खाते में दोस्तों लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो गलती किसानों ने की हुई है वह ये है कि काफ़ी किसानों ने फार्म भरवाते वक्त हिंदी में नाम लिखवाया हुआ है। तो सबसे बड़ी यह गलती है, जिन किसानों ने हिंदी में नाम लिखवाया है उन किसानों को अपना नाम अंग्रेजी में कराना है। ठीक है, पहली गलती। फिर दोस्तों यहाँ पर दूसरी गलती जो है वह है, कुछ किसानों ने फार्म भरवाते वक्त बैंक का अकाउंट नंबर ही गलत दिया है। दोस्तों हमने आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाया भी है काफ़ी वीडियो में कि जिन किसानों ने गलती की हुई है। साथ ही कुछ किसान ऐसे भी हैं जिन्होंने आईएफएससी कोड गलत दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आपने कोई ऐसी गलती की है तो आपको सबसे पहले साइबर कैफ़े वाले के पास जाना है और अपना आधार कार्ड लेकर जाना है। दोस्तों आपको अपना जो भी फार्म में गलती हुई है वह सुधरवा लेना है। नंबर तीन पर बताया गया है कि जिन किसानों ने बैंक खाते से केवाईसी नहीं कराई है, इनके जिन किसानों ने बैंक खाते में केवाईसी नहीं कराई है वह केवाईसी को जरूर कराएगा। क्यों दोस्तों, जब बैंक खाता बंद होता है तो आप उसमें लाभ प्राप्त नहीं कर सकते हैं, चाहे आप स्वयं पैसे डाल लें या फिर या फिर आप किसी भी योजना का लाभ ले रहे हैं, तब भी आपके बैंक खाते में लाभ नहीं पहुंच पाएगा। दोस्तों, जब आपका बैंक खाता बंद होता है तो आप किसी भी प्रकार का लाभ प्राप्त नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना बैंक खाता चालू कराना होगा और चालू कराने के लिए बैंक खाते में केवाईसी कराना ज़रूरी है। तो दोस्तों, केवाईसी ज़रूर करेगा और केवाईसी आपको कैसे करानी है ध्यान दीजिएगा। आपको अपना आधार कार्ड लेकर जाना है, पैन कार्ड लेकर जाना है, यानी कि आधार कार्ड और पैन कार्ड की टू कॉपी लेकर आपको जाना है, जिसको बैंक में जाकर आपको जमा करने हैं। दोस्तों, केवाईसी आपकी कंप्लीट हो जाएगी और कंप्लीट होने के बाद आपको किस्तें प्राप्त हो जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों उन किसानों को जिनको एक साथ चार हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। सबसे पहले किसानों को ई के वाई सी करनी होगी और ई के वाई सी के लिए सरकार द्वारा अंतिम तिथि निर्धारित की गई है वह इकतीस मई 2022 अंतिम तिथि है। समय से पहले किसानों को ई के वाई सी को कंप्लीट कराना होगा। अब बात करते हैं उन किसानों की जिनको एक साथ लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, अगर किसानों की दसवीं किस्त रुकी हुई है तो वह उसको भी प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले अपनी गलतियों को सुधारना होगा और केवाईसी भी कंप्लीट करानी होगी। तो दोस्तों, उन किसानों को दसवीं और ग्यारहवीं किस्त यानी कि दसवीं किस्त के दो हज़ार रुपये और दोस्तों ग्यारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये, दोनों किस्त एक साथ यानी कि चार हज़ार रुपये किसानों को सरकार की तरफ से एक साथ दोस्तों मिल सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं दोस्तों, सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। तो अगर इस प्रकार से आप अपनी गलतियों को सुधरवाते हैं तो आप किस्तें प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी सवाल है सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हम दोस्तों निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करेगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उसकी जानकारी आप सबसे पहले प्राप्त कर सकें। अब चाहेंगे आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।